हेलो फ्रेंड आजका वीडियो एक विग्यप्ति से सबंदित हैं यह विग्यप्ति गॉर्मेंट आप जमू एंड कस्मे सर्विस सेलेक्शन बोर्ड से आया है इस विग्यप्ति में 2311 पदों पर ओनलाइन आवेदन आमंत्रित किये गए हैं इस विग्यप्ति में 2311 जो पद है ओविविन सब्जेक्ट के लिए हैं हम बात करें लाइबेरी यानि इन्फार्मेशन साइन्स के फिल्ड में तो लाइबेरी आसिस्टेंट के लिए 6 पदों पर आवेदन आमंत्रित किये गए हैं डिपर्टमेंटल वाइस पद की बात करें तो जनर्र अड्मिनिस्टेशन डिपर्टमेंट में 52 यानि 52 पदों पर आवेदन आमंत्रित किये गए हैं उन्फार्मेंट में 528 पदों पर आॉनलाइन आमंत्रित किये गए हैं इसके अलावा हम बात करते हैं, सुरी हेल्थ और मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट में 1444 पदों पर ओनलाइन आवेदन आमंत्रित किये गए हैं, कॉर्परेटिव डिपार्टमेंट में 256 पदों पर आवेदन आमंत्रित किये गए हैं, फलोरी कल्चर गौर्डेंस एन परक डिपार्टमेंट में 4 पदों पर अवेदन आमंत्रित किये गए हैं, Department of Lord Justice and Parliament Affairs में 21 पदो पर आवेदन अमंतित किये गए हैं Department of Skill Development में 6 पदो पर आवेदन अमंतित किये गए हैं इस तरह से कूल 2311 पदो पर ओनलाइन अमंतित किये गए हैं हम बात करते हैं फॉर्म फिल करने की दिनंग की तो date of commencement for submission of online application 12 अपरेल 2021 है यानि 12 अपरेल 2021 से आव फॉर्म फिल कर सकते हैं और last date of submission of online applications 12 मही 2021 है यानि online फॉर्म फिल करने का जो अंतिम दिनांग के हो 12 मही 2021 है टोटल पद की बात करें तो टोटल पद 2311 है 2311 है इसके अलावा हम बात करते हैं इसमें सुल्क की बारे में कि इस फॉर्म को फिल करने के लिए सुल्क कितना लग रहा है तो इसके लिए थोड़ा सो स्क्रॉल करके हम नीचे आते हैं और इसमें हम बात करते हैं सुल्क का किस form को fill करने के लिए सुलक कितना लग रहा है तो हम सुलक की बात करते हैं तो face payable 300 rupis 350 rupis यानी 350 rupis सोड़ी इस application form को fill करने के लिए सुलक 350 rupis है ओलने 350 rupis अप online db credit card से सुलक पे कर सकते हैं इसके अलावा हम बात करें लाइबरी और इन्फार्मेंशन साइन्स के जो 6 लाइबरी असिस्टेंट के लिए पद्ध है उसके बारे में इस बिग्यप्ति में हम बात करें लाइबरी और इन्फार्मेंशन साइन्स के फिल्ड में लाइबरी असिस्टेंट के लिए जो पे बेतन मान कितना है तदा बेसिक क्वालिफिकसन कितनी है इसके बारे में तदा सेलेक्शन किस बेसिस पे होगा इसके बारे में इन सब के बारे में फुल जंकारी मैं इस वीडियों बता रहा हूँ तो यह विग्यापन 117 पेज का है तो फ्रेंट इस वीडियो को ज़्याद कर लेजे और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दिजे त्योंकि इसी तका वीडियो बनाता रहता हूं अपडेट और नी वीडियो की जंकारी आपके मोबाइल स्किन पर मिलेगी ता ये वीडियो स्टाट करते हैं जैसा कि यह विग्यापती यानि विग्यापन 177 पेज का है लेकिन लाइबरी असिस्टेंट का जो पद है 178 सिरियल नंबर है डिपार्टमेंट हेल्ट एंड मेडिकल एजुकेशन है पे लेबल फोर है और पेमेंट 25,500 से लेका 81,100 तक पेमेंट है पद लाइबरी असिस्टेंट का है कुल पद तीन है और क्वालिफिक्श की बात करें तो बेचलर डिग्री इन लाइबरी साइंट यानि आपके पास B.L.I.C. डिग्री पास है यानि पास हो चुके है तो आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं और जो मेरिट लिस्ट बनेगी यानि इसके लिए एक रिटन एक्जाम होगा और उसके बेस पे आपका सिलेक्शन होगा इसके अलावा अगला हमारा जो पद द लाइबरी इंफोरमेशन साइंस का ओ और यहां पर दिखते हैं जो हमारा पद लाइबरी असिसेंट के लिए तो यह जो सिरियल नंबर है ओ दो सो अथैस है अगले पेज में दो सो यानित नंबर पर हैं है यह हेलन ट एजुकेशन डिपार्टमेंट हैं पे लेबल फोड हैं 25,500 से लेकर 81,100 तक सेलरी हैं लाइवेरी असिस्टेंट का पद हैं और इसमें कुल पद की बात करें तो कुल दो पद हैं और क्वालिफिक्शन की बात करें तो बेचलर डिग्री इन लाइवेरी साइंस कर दी बी लाइ आप पास हैं तो आप इसके लिए एलिजबल है आप अपलाई कर सकते हैं और सेलेक्शन रिटेंट एकजाम के बेसिस पे होगा अगला पद की बात करें तो अगला पद हमारा 91 नमबर पे है पेज नमबर 91 पे है तो इसको मैं स्क्रॉल करके जल्दी से 91 नमबर पेज लेकर सोरी 91 नमबर पेज लेकर आजाता हूं तो फिरेंड अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर लिजे और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर कीजे क्योंकि यह सुचना सबके पास पहुंच जाएं तो अगला जो हमारा पद है ओ पद है यानि सीरियल नमबर है 408 इस विग्यपती में जो सीरियल नमबर है 408 है और लाइबरी असिस्टेंट का पद है पे लेबल सेम है और जो नमबरा पद एक है इसमें गरेजोशन या बीलीब मांगा हुआ है और सेलेक्शन रिटेन एक्जाम के बेस पे होगा तो फिरेंड इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर कीजिए अब ही तक अपना इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी दबादेगें